Hello everyone, CVC reports को कैसे read किया जाता है, कैसे पढ़ है, infection है या नहीं है, कौन सी problem है, CVC के अंदर कैसे read करेंगे CVC के लिए सबसे पहले हमें 5 parameters को याद रखना बहुत ज़्यदा जरूरी है सबसे पहले parameters है hemoglobin, दूसरा parameter है TLC, तीसरा parameter है DLC, चौथा parameter है platelets, पांचवा parameter है RVC count इसके अलाबा फिर neutrophils है, lymphocytes है, isonophils है, MCV है, MCH है, वह काफी सारे होते है अब बात करते हैं blood के बारे में, थोड़ा सा blood के बारे में जानेए, blood होता क्या है, खून होता क्या है blood हमारा दो चीजों से मिलकर बना होता है, सबसे पहला होता है plasma, दूसरा होता है red blood cells अब इनके अंदर white blood cells और platelets की मात्रा भी देखने को मिलती है अब यहाँ पर कुछ चीजें अलग से हैं, जैसे कि plasma की जो value है 55% है, अगर red blood cells की बात करें तो यह 41% है और अगर platelets और white blood की यानि की WBCs की बात करें तो only यह 4% है यहाँ पर wuffy cord जो होता है, इसे हम एक अलग criteria होता है, उसके अंदर देखते हैं, जो कि बहुत कम होता है, जो कि 4% देखने को मिलता है अब बात करें, blood composition के बारे में, तो इसके अंदर और क्या-क्या चीजे देखने को मिल जाती है देखिए, plasma है, सबसे पहले अगर हम blood composition के बात करें तो plasma है, red blood cells है, white blood cells है, platelets है, यह सारी जो इनका production होता है, वो होता है born marrow मेरो में, यानि की born marrow इसे बनाता है इसके अलाबा, plasma के गर हम बात करें, तो इसके अंदर liquid part 90% होता है, water, इसके अंदर 10% में nutrients, glucose, fat, vitamins, minerals, waste, CO2, water whipper, proteins, chemical messengers बगेरा होते है इसके अंदर और भी सारी चीज़े मिलती है, जो अलग-अलग काम करती है, और rvcs के बात करें, तो rvcs के अंदर क्या होता है, rvcs के अंदर होता है hemoglobin, hemoglobin एक प्रकार के protein है, जब hemoglobin टोटता है, तो यह अलग-अलग प्रकार की problems create करता है, जैसे malaria में जब hemoglobin, rvcs टोटत इसके जब आफ़िंग का, यानि कि फैंपणों के द्वारा जो oxygen ली जा रही है, वो oxygen सरीर के अलग-अलग हिस्व में पहुंच रही है, उसका जो काम है, वो काम होता है hemoglobin का, जैनी कि oxygen hemoglobin में बैठ करके, सरीर के अलग-अलग हिस्व में जा रही है, बात करें, rvcs कांट ह हमारे सरीर में कितना होता है चिल्डर्ण्स की बात करें तो फोर पॉइंट से लेकर के 5.5 मिलियन होता है अगर बर्थ के टाइम पर देखें टर्म बेवी में तो यह होता है 5.1 से लेकर के 5.3 और जो प्रीमेचर बेवी होते हैं जो डिलिवरी का समय पूरा होने से पहले हो जाते हैं उनके अंधर यह अलग वैलिव में देखने को मिलता है अब बात करें वैज चीज की अंदर जो हमोगलोविन है उसकी वैलिव हमारे सरीर में कितनी होती है तो हमोगलोविन थे yobally होती है मेन के अंदर वो 13.5 से लेकरके 17.5 gnam होता है पर डेसिलीटर और वुमेन यानि महिलाओं कि बात करें तो यह 12 से लेकरके 15.5 gnam पर डेसिलीटर में देखने को मिलता हैidir अब आप कहेंगे महिलाओं में क्यों होता है यह उसका रीजन ही होता है में ishuk का मिलता है अब बात करें आर व कुन के इक चाह्शिक है और वह कितना होता है और ष्वाल का है और उसका ने आंप ढद है और आगर ड़ रोड़ा हुआ है इसका मतलब है कि हमारी जो और वस की range और size जो है बढ़ गई है size जो है वो बढ़ गई है large हो गई है बड़ी RVC हमें देखने को मिलेगी अगर RDW हमारा elevated होगा बड़ा हुआ देखने को मिलेगा तो अब अगर बात करें RVC जो है उसका उसके अंदर जो RDW हम देख रहे थे उसका percentage कितना होना चाहिए हमारे सरीर के अंदर adult की बात करें तो 12.2 से लिकरके 16.1 percentage adult female में होता है और 11.82 14.5 percentage adults male में होता है तो यह अलग-अलग categories है यह देख सकते हैं आप तो यह वी एक अलग categories और यह बताता है कि हमारे RVC का जो size है वो बढ़ गया है अब अगर high हो जाए RDW इसका मदब है कि हमारे सरीर के अंदर या तो nutrition deficiency है या फिर हमारे सरीर के अंदर iron deficiency है या फिर हमारे सरीर के अंदर folate की कमी है या फिर vitamin D, vitamin B12 की कमी है, deficiency है यह high होने पर हमें indication देता है यानि कि अगर RDW high हो जाता है तो ये सारी problems आपको हो सकती है इन में से कोई एक problem भी आपको देखने को मिल सकती है अगर RDW low हो जाए कम हो जाए तो क्या होगा तो इसमें आपको hematological disorders होते हैं उसमें कोई भी जादा problem देखने को नहीं मिलती है यानि कि low RDW जो है अगर RDW low है तो उसमें कोई specific hematological disorders जो होते हैं वो नहीं देखने को मिलते हैं तो अगर low RDW हो जाता है जो इसमें घबडाने की आपको कोई भी बात नहीं है वो अगर कोई अलग बीमारी है chronic कोई problem चल रहे है तो एक बात अलग है तो इसमें आपको याद रखना होगा low जो RDW होता है उसमें कोई भी परेशानी वली बात नहीं है अब बात करें हमारा leucosids count की यानि के WVC की अब WVC जो infant में होता है वो होता है 20,000 अगर children की बात करें तो वो होता है 10,000 से 15,000 और adults की बात करें तो यह 4000 से 11,000 होता है अब इसके कम होने के बढ़ने के कुछ अलग लग रीजन्स होते ह तो यहाँ पर sex यानि की male है या female है तो यह male के अंदर जादा होता है अब अगर बात करें कोई serious problem की बज़े से जो WVC बढ़ता है TLC बढ़ता है तो अस्थमा में बढ़ सकता है, pregnancy में बढ़ा हुआ देखने को मिल सकता है, infection सच अस ट्योबा क्लॉसस में बढ़ा हुआ देखने को मिल सकता है, इसके अलाबा अगर मानके चलिए किसी का WVC कम हो जाता है उसे हम lycopenia कहते हैं तो ऐसी situation कौनसी कौनसी हो सकती है जैसे होता है aplastic anemia यह हमारी one meru की बिमारी होती है या myelofibrosis यह भी हमारी one यानि हड़ी की अंदर जो one meru होता हो इसकी problem होती है, cancer मे कम हो सकता है या cancer का treatment चल रहा हो तब कम हो सकता है, congenital problems जैसे coastman syndrome या myelotaxuses होता है, infection disease जैसे HIV tuberculosis, otiomine disease like lupus, rheumato arthritis या vitamin and mineral deficiency के अंदर हमारा जो WVC होता है वो कम हो जाता है, अब बात करें differential leucociousness यानि कि DLC, अब इसमें हमारे 5 cells आ जाते हैं, सबसे पहला होता है neutrophils, दूसर होता है deskorafils, 3 होता है besophils, 14 होता है monocids, और 5 होता है lymphocids, इन के बारे में detail में समझते हैं कि ये कब बढ़ते हैं, कब कम होते हैं और इन्हें कैसे हम सही तरीके से arrange करें और कैसे इने हम समझे, neutrophils क्या है, ishannophils क्या है, basophils क्या है, monocids क्या है या lymphocids क्या होता है तो अब बात समझे, bite blood cells के बारे में, यानि कि WBCs के बारे में, WBCs के अंदर neutrophils जो होता है neutrophils हमारा कब बढ़ता है? जब हमारे सरीर के अंदर कोई infection जाता है या कोई enzymes है या कोई virus bacteria है तो neutrophils एक enzyme को produce करता है एक release करता है इस substance को और जो substance होता है वो जो virus होता है bacteria होता है इसे invading करता है यानि कि उसे खत्म करने के कोसिस करता है अगर lymphocytes की बात करें तो lymphocytes हमारे mainly दो प्रकार के होते हैं सबसे पहला होता है B-cells दूसरा होता है T-cells अब B-cells होता है वो viruses bacteria को invade करता है और toxins को भी invade करता है T-cells होता है वो हमारे एक cells को जो targeted cell होते हैं उनको destroy करता है चाहे हो हमारे सरीर के cells हो जैसे आपने देखा cancer cells होती है या virus बगएरा हो तो अगर सरीर की ही cells है तो T cells हमारे उस targeted cell को खतम कर देता है अब बात करें monocytes के बारे में तो monocytes क्या करता है remove foreign materials, remove dead cells and worst the body's immunities response यानि कि हमारे immune system को immune response को बढ़ाता है, worst करता है और वहाँ पर जो foreign material है उसे remove करता है, dead cells को वहाँ से हटा देता है यह हमारे monocytes का काम होता है, response को भी बढ़ाता है हमारे immune response को अब अगर आगे बात करें, आगे monocytes के अलाबा बहुत सारी चीज़ों होते हैं जैसे visophils है तो visophils का क्या होता है, यह एक enzyme को release करता है जो allergic reactions को control करता है या asthma attacks में, जैसे कि किसी को allergic reaction हुए या फिर asthma का attack हुआ तो ऐसी situation में हमारा visophils जो होता है वो release होगा और enzymes को release करेगा तो यह हमें indication करता है कि हमें कोई allergic reaction है या फिर कोई asthma की problem है अब बात करते हैं नई cells के बारे में जैसे isonophils है तो isonophils जो हमारा होता है वो infection से fight करता है isonophils allergic reaction में भी काम आता है, inflammation में भी काम आता है और यह हमारे सरीर के जो parasites होते हैं, bacteria होते हैं उनको भी defend करता है तो यहां पर कफी सारी help करता है isonophils अगर किसी को पेट में केड़े हैं, allergic reactions है तो ऐसी situation में isonophils हमारा बढ़ता है अब अगर बात करें platelets के बारे में, तो platelets क्यों काम आता है देखिए platelets हमारे clot को जमाने के लिए बहुत ज़्यादा यूज होता है जिसाड़ बनाने के लिए बहुत ज़्यादा यूज होता है जिसी किसी को bleeding हो रही है, किसी की vessels ruptured हो गई है तो यह platelets क्या होता है, हमारे सरीर के signals हो जाते है platelets के लिए और platelets स smartphone release होना start हो जाते है ज्यदा बनना start हो जाते है, ज्यादा निकलना start हो जाते है जो clot बनाने में मदद करते हैं यानि कि खून रोकने में मदद करते हैं अब normal platelets की कितनी value होती है यह 1.5 लाग से 4 लाग की बीच में होता है अगर एक healthy व्यक्ति है adult व्यक्ति है तो उसके अंदर 1.5 लाग से 4 लाग platelets की value होती है अब अगर बात करें high क्यों हो सकता है तो acute bleeding अ को निकाल दिया तब बढ़ सकते हैं hemolytic anemia में बढ़ सकते हैं इसके लागा inflammatory disorders होते हैं उनमें बढ़ सकते हैं या surgery या other type of trauma अगर खिशे को हुआ हो तब भी यह बढ़ सकता है अब बात करते हैं कि platelets जो है वो कम क्यों हो जाता है तो alcohol use करने पर आपका platelets कम हो सकता है अग और मेरो disorders अगर किसी को है leukemia या एनीमिया lymphomas या mylo dysplastic syndrome से या फिर cancer treatment चल रहा है किसी का ऐसी situation में यह platelets कम हो जाता है अब बात करते हैं erythroceids के बारे में erythroceids यानि कि erythroceids ESR जो से हम बोलते हैं यह क्या होता है यह हमारे सरीर के अंतर major करता है कि erythroceids जो है वो settle down क कितनी जल्दी हो रहा है जैसे यह एक नली है इसके अंदर हमने खून भरा तो यह जो आर्वीसी है वो कितनी जल्दी नीचे बैठ रहा है इसे हम कहते हैं ESR तो यह एक simple है तो ESR जब हाई होता है इसके cause क्या होते क्या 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 होते हैं सबसे पहला reason होता है inflammatory condition में जैसे infection ह है rheumato arthritis है rheumatic fever है vascular disease है inflammatory bowel disease है heart disease है kidney disease है and certain cancers है तो इस problems में आपका ESR हाई हो सकता है लो कब होता है polycythemia, sickle cell anemia, leucocytosis या abnormal increase in white cells यानि कि जब हमारी white cells बढ़ती है तब बढ़ सकता है तब हमारा ESR कम हो सकता है polycythemia में कम हो सकता है sickle cell anemia में भी low ESR हमें देखने को मिल सकता है